फ्रेंड्स, बात करने वाले हैं एक बहुत ही शानदार अच्छी vacancy निकल के आ रही है एनसीईआरटी की ओर से, यानी National Council of Education Research and Training की ओर से आप लोगों के लिए एक बहुत ही शानदार vacancy निकाली गई है, जिसमें सभी लोगों को मौका दिया जा रहा है, यानी टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन और ग्रेजुएशन से ऊपर जो भी आपके पास डिग्री है उनके लिए भी यहाँ जो मौका दिया जा रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ लेवल ऑफ पोस्ट, तो level of post one sorry two to five, six to eight एवं टेन टू ट्वेल्व, यानी सभी के लिए यहाँ मौका दिया गया है। कुल यहाँ तीन सौ सैंतालीस पोस्ट के लिए vacancy निकाली गई है। कुल तीन सौ सैंतालीस पोस्ट के लिए अभी vacancy निकाली गई है। यहाँ आप देख सकते हो NCERT is hereby inviting online application for filling of various non academic post. जी हाँ, नॉन एकेडमिक पोस्ट के लिए यानी नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए vacancy निकाली गई है। और यहाँ अभी जो है इस नोटिफिकेशन में पोस्ट का लेवल बताया गया है, पोस्ट डिस्क्राइब नहीं किया गया, यानी कौन-कौन से पोस्ट इस vacancy में शामिल किया गया है। लेकिन इतना आप समझ सकते हैं यहाँ टेंथ टू ट्वेल्थ और क्या कहते हैं उसके बाद ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन से पर जो भी डिग्री है उनके लिए भी यहाँ मौका दिया जाएगा। यहाँ जो है इसके लिए आवेदन जो शुरू होगा, आवेदन जो है 29 अप्रैल 2023 से 6 मई 2023 तक यहाँ चलेगा, यानी अभी आवेदन शुरू नहीं हुआ है। मैं बिल्कुल फ्रेश vacancy बता रहा हूँ। अभी 29 अप्रैल से आवेदन शुरू होगा और इनकी जो एडवर्टाइजमेंट है यानी फुल एडवर्टाइजमेंट, जहाँ आपको salary, post, other condition, terms and condition बताया जाएगा, सिलेक्शन प्रोसेस बताया जाएगा, उनकी एडवर्टाइजमेंट, फुल एडवर्टाइजमेंट जो है पब्लिश कर दिया जाएगा। यानी 29 अप्रैल 2023 को इनकी एडवर्टाइजमेंट जो है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट देख सकते हो W W dot N C R T dot N I C dot in पर जो है पब्लिश कर दिया जाएगा। फिलहाल यही जो है न्यूज़ न्यूज़पेपर के माध्यम से प्रकाशित की गई है। ऑफिशियल साइट पर जो है आपको न्यूज़ 2 से 4 रोज़ में आपको मिल जाएगा। देख सकते हो 29 अप्रैल 2023 को यहाँ जो आवेदन शुरू होगा, तो इससे पहले भी आपको एडवर्टाइजमेंट मिल जाएगी। और यहाँ जो है सारा कुछ जो है कटअप बताया जा रहा है कि 22 अप्रैल 2023 से होगा। और जो भी कटअप है जैसे डिग्री कटअप, एज लिमिट, वो सब जो है आपको ये जो vacancy जिस रोज़ से एडवर्टाइजमेंट जारी होगी जिस रोज़ उस रोज़ से मानी जाएगी। और आपको मैंने बता दिया online application form fill up date, category wise जो है कितनी सीट है उनके बारे में यहाँ मेंशन किया गया है। और ये vacancy जो है एनसीईआरटी की ओर से निकाली गई है और इनके जो हेडक्वार्टर जो है काफ़ी जगह है वहाँ वहाँ आप लोगों की यहाँ भर्ती ली जाएगी। आप सारे हेडक्वार्टर जो है पढ़ सकते हैं। जैसे यहाँ आप, मैं आपको बता दूँ, headquarter National Institute of Education and Central Institute of Educational Technology at New Delhi, फिर Pandit Sundarlal Sharma Central Institute of Vocational Education at Bhopal, the Regional Institute of Education at Ajmer, Bhopal, Bhubaneswar, Mysuru and Shillong, and the Regional Production and distribution centres at Ahmedabad, Bengaluru, Guwahati and Kolkata. इतने सारे जगह पे इनके जो हेडक्वार्टर है और इन्हीं जगह पर आप लोगों की vacancy जो है लगने वाली है। जॉब लोकेशन आप इसे कह सकते हो। तो जैसे vacancy की फुल एडवर्टाइजमेंट जारी होगी मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल इतना समझ लीजिए आप लोगों के लिए खुशी की vacancy है क्योंकि यहाँ सभी को मौका दिया जा रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, कोई भी सवाल होगा नीचे कमेंट्स करके पूछ लीजिएगा और मिलते हैं इसकी नई एडवर्टाइजमेंट जो फुल एडवर्टाइजमेंट होगी उस वाले वीडियो में।